तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी और वीडियो में। कैसे हैं आप? तो दोस्तों, जब भी कभी सलमान भाई की टॉप की ब्लॉकबस्टर मूवीज की लिस्ट बनाई जाएगी ना, तो उस लिस्ट में सलमान भाई की टाइगर फ्रेंचाइजी की मूवीज का नाम टॉप पर रखा जाएगा। और इसी टाइगर फ्रेंचाइजी की सेकंड मूवी tiger zinda hai की movie story आज मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करके बताऊंगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप टाइगर फ्रेंचाइजी की सबसे पहली मूवी Ek Tha टाइगर की movie story नहीं जानते हैं तो उसकी movie story explanation video भी मैंने बनाई हुई है, ऊपर आई बटन में मैंने उसका लिंक दिया हुआ है, आप सबसे पहले वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए आइए बिना टाइम गवाए tiger zinda hai की movie story जानते हैं। तो दोस्तों ये स्टोरी शुरू होती है इराक में, जहां पर एक अमेरिकी जर्नलिस्ट आईएससी नाम की एक आतंकवादी ग्रुप की जासूसी कर रहा होता है और अमेरिकी एजेंसी सीआईए को इसकी सारी खबरें पहुंचा रहा होता है। लेकिन इसकी भनक आईएससी को लग जाती है और तब इस आईएससी का लीडर अबू उस्मान उस जर्नलिस्ट को बहुत बेरहमी से मार देता है और उसका वीडियो बनाकर अमेरिका सीआईए को भेज देता है। तब फिर इराक के तिकरित शहर में अबू उस्मान भड़काऊ भाषण दे रहा होता है, जिसकी वजह से इराकी सेना अबू उस्मान को गोली मार देती है। लेकिन तभी अबू उस्मान के लोग उसे पास के एक बड़े हॉस्पिटल में ले जाते हैं, जिस हॉस्पिटल में इंडियन और पाकिस्तानी नर्सेज भी होती हैं और उन नर्सेज को अबू उस्मान की देखरेख के लिए वहीं पर कैद कर लिया जाता है। तब फिर उस अमेरिकन जर्नलिस्ट की मौत का वीडियो सीआईए को मिलता है, जिसकी वजह से सीआईए इराक पर एयर स्ट्राइक करके उस हॉस्पिटल को उड़ाने का फैसला करती है, जहां पर अबू उस्मान, उसके लोग और 40 भारतीय पाकिस्तानी नर्सेज भी होती हैं। और जब यह बात इंडिया पहुंचती है तो मंत्री जी रॉ के चीफ शिनॉय से कहते हैं कि हमें उन नर्सेज को जिंदा वहां से निकालना होगा। और तब शिनॉय सीआईए के चीफ से मिलने जाता है, जहां सीआईए का चीफ शिनॉय को 7 दिन का टाइम देता है और कहता है कि अगर 7 दिन में आप अपनी नर्सेज को वहां से नहीं निकाल पाए तो अमेरिका एयर स्ट्राइक कर देगा। और क्योंकि मिशन थोड़ा टफ होता है इसलिए शिनॉय अपने पुराने एजेंट अविनाश सिंह राठौर उर्फ टाइगर को याद करता है, जो अपनी वाइफ जोया और अपने बेटे के साथ इंसब्रुक में रहता है। तब फिर शिनॉय और उसका असिस्टेंट करण टाइगर के घर पहुंचते हैं, जहां शिनॉय नर्सेज के इस मसले के बारे में टाइगर को बताता है, पर टाइगर को इन सब के बारे में पहले से ही पता होता है, इसलिए शिनॉय टाइगर से इस मिशन को करने के लिए कहता है। लेकिन टाइगर शिनॉय से कहता है कि अब वो किसी भी मिशन पर नहीं जाना चाहता। लेकिन बाद में जोया के जोर देने पर टाइगर इस मिशन के लिए मान जाता है और अपनी टीम, जिसमें स्नाइपर अजान, बॉम्ब एक्सपर्ट नमित और एक एक्सपर्ट हैकर राकेश होते हैं, इनके साथ इराक जाता है, जहां पर ये लोग अबू उस्मान के एक दूसरे कमांडर इन चीफ बगदावी के द्वारा चलाई जा रही एक ऑयल रिफाइनरी में वर्कर्स के रूप में जुड़ते हैं। लेकिन टाइगर और उसकी टीम के वहां आने की वजह से बगदावी के एक चापलूस भारतीय मूल के फिरदौस को उन पर शक होता है, जिसकी वजह से फिरदौस टाइगर और उसकी टीम पर नजर रखना शुरू कर देता है। तब फिर अगले दिन टाइगर आईएससी और हॉस्पिटल के बारे में ज्यादा जानकारी लेने के लिए इराक में दूसरे इंडियन एजेंट पवन से जाके मिलता है। लेकिन तभी वहां पर अबू उस्मान एक छोटे बच्चे हसन को सुसाइड बॉम्बर बनाकर भीड़ के बीच भेज देता है, लेकिन हसन बॉम्ब ब्लास्ट कर पाए उससे पहले ही टाइगर उसे ऐसा करने से रोक देता है और हसन को बचा लेता है। तब फिर आईएससी के आतंकवादी अपने पूरे जत्थे के साथ वहां पहुंचते हैं, जहां टाइगर और उन आतंकवादियों में कमाल की लड़ाई होती है। लेकिन इस लड़ाई में इंडिया का वो दूसरा एजेंट पवन मारा जाता है और वो आतंकवादी टाइगर और हसन को भी मारने वाले होते हैं कि तभी वहां पे जोया आती है और टाइगर और हसन को वहां से बचा के ले जाती है। तब जोया टाइगर को बताती है कि उन 40 नर्सेज में कुछ पाकिस्तानी नर्सेज भी हैं और उन्हें बचाने के लिए ही वो आईएसआई के चीफ अबरार के साथ यहाँ आई है और इसी की वजह से टाइगर ये मिशन रॉ और आईएसआई को साथ करने का आइडिया देता है। लेकिन टाइगर की टीम आईएसआई के साथ मिशन करने से मना कर देती है, लेकिन टाइगर के मनाने पर वो लोग मान जाते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अबू उस्मान एक नर्स को मार देता है जो चोरी छिपे वहां से भागने की कोशिश कर रही होती है। तब फिर टाइगर और उसकी टीम ऑयल रिफाइनरी में एक छोटा सा ब्लास्ट करती है जिसमें वो झूठ मूठ का जलने का नाटक करते हैं और क्योंकि इसी ब्लास्ट में कुछ गार्ड्स की भी मौत हो जाती है इसलिए बगदावी टाइगर और उसकी टीम को मारने वाला होता है कि तभी फिरदौस बगदावी से कहता है कि उसे इन्हें नहीं मारना चाहिए क्योंकि बाकी के वर्कर्स स्ट्राइक कर देंगे और इसीलिए फिरदौस के इसी सुझाव को मानते हुए बगदावी उन्हें नहीं मारता और उन्हें उसी हॉस्पिटल में इलाज के लिए भेज देता है जहां अबू उस्मान और वो नर्सेज होती हैं। और जब फिरदौस टाइगर और उसकी टीम को लेके जा रहा होता है तो रास्ते में टाइगर फिरदौस को मारने वाला होता है कि तभी फिरदौस टाइगर को बताता है कि वो भी एक इंडियन एजेंट है जो 25 सालों से इराक में आईएससी पर नजर बनाए रखे हुए है और क्योंकि शिनोई ने ही उसे टाइगर और उसकी टीम पर नजर बनाए रखने के लिए कहा हुआ था इसलिए तभी फिरदौस टाइगर और उसकी टीम के साथ सख्ती से पेश आ रहा था। तब फिर टाइगर और उसकी टीम फिरदौस के साथ उस हॉस्पिटल में पहुंचती है जहां उन्हें यह पता चलता है कि अबू उस्मान ने इस हॉस्पिटल को ही अपना मेन बेस बना लिया है और टाइगर उन नर्सेस को भी बताता है कि वो लोग उन्हें बचाने आए हैं जिससे कि वो नर्सेस भी इस मिशन पर उनका पूरा साथ दे सके। और वहीं दूसरी तरफ जोया टाइगर के कहने पर उस हॉस्पिटल का मैप लेने के लिए सिटी काउंसिल बिल्डिंग में जाती है जहां बगदावी रहता है। तब जोया बगदावी को मारकर वहां कैद लड़कियों को बचाकर और उस हॉस्पिटल का मैप लेके उस मैप को फिरदौस के जरिए टाइगर तक पहुंचा देती है। तब टाइगर अपनी टीम के साथ अबू उस्मान के गार्ड्स के खाने में एक दवाई मिला देता है जिस दवाई की वजह से अबू उस्मान के ज्यादातर गार्ड्स की तबीयत खराब हो जाती है। तब फिर अगले दिन फिरदौस और जोया अमेरिकन सोल्जर्स के साथ मिलकर आईएससी के एक चेक पोस्ट पर हमला करते हैं जिसकी वजह से अबू उस्मान अपने गार्ड्स के साथ उस चेक पोस्ट की ओर जाता है और इसी का फायदा उठाकर टाइगर और उसकी टीम नर्सेस के साथ एक बस में हॉस्पिटल से निकल जाते हैं। लेकिन आईएससी चेक पोस्ट से थोड़ी सी फायरिंग करने के बाद ही अमेरिकन सोल्जर्स वहां से चले जाते हैं और जोया अकेली रह जाती है जिसकी वजह से अबू उस्मान उसे पकड़ लेता है। और क्योंकि अबू उस्मान जोया को उसी रोड के बीच बांध के रखता है जहां से टाइगर अपनी बस लेके गुजरने वाला होता है, इसलिए टाइगर जैसे ही जोया को ऐसी हालत में देखता है तो वो हैरान रह जाता है और अबू उस्मान जोया और टाइगर दोनों को पकड़ लेता है। तब अबू उस्मान टाइगर, जोया, उनकी टीम और सारी नर्सेस को वापस उस हॉस्पिटल में ले जाता है और वहां अबू उस्मान टाइगर से कहता है कि अब कुछ ही देर में अमेरिका एयर स्ट्राइक करेगा जिसमें वो, उसकी टीम और सारी नर्सेज मारे जाएंगे, लेकिन वो खुद बच के निकल जाएगा। और इसीलिए वो टाइगर को चैलेंज देता है कि अगर उसमें दम है तो वो उसे रोक ले, तब टाइगर अबू उस्मान से कहता है कि अब अगर उसमें दम है तो वो उसे रोक कर दिखाए। फिर अबू उस्मान टाइगर के आसपास जहरीली गैस छुड़वा देता है, लेकिन टाइगर अपनी टी शर्ट को मुंह पर बांधकर गार्ड्स को मारकर वहां से निकल जाता है और अपनी टीम और उन सारी नर्सेस को छुड़वा लेता है। लेकिन जब टाइगर और उसकी टीम नर्सेस को लेकर हॉस्पिटल से निकलने वाले होते कि तभी वहां अबू उस्मान के गार्ड्स आ जाते हैं और यहाँ टाइगर और उसकी टीम और उन गार्ड्स में जो फाइट होती है ना, देखने वाली है। लेकिन इस लड़ाई में टाइगर की टीम का एक मेंबर अजान मारा जाता है। तब फिर एयर स्ट्राइक को सिर्फ पांच मिनट बचे होते हैं और अबू उस्मान जोया को उसी हॉस्पिटल में जंजीरों से बांध देता है और जब टाइगर वहां पहुंचता है तो दोनों में फाइट होती है और टाइगर अबू उस्मान को चाकू मारकर घायल कर देता है और अबू उस्मान को फिरदौस के साथ भेज देता है, जिससे कि घायल अबू उस्मान आईएससी के चेक पोस्ट पर नर्सेस से भरी हुई बस को आगे जाने के लिए क्लियर करवा सके और टाइगर खुद जोया की जंजीरें तोड़ना शुरू कर देता है। लेकिन तभी अमेरिका उस हॉस्पिटल पर एयर स्ट्राइक शुरू कर देता है और पूरा हॉस्पिटल ब्लास्ट हो जाता है। और वहीं दूसरी तरफ आईएससी के चेक पोस्ट को क्लियर करने के बाद सारी नर्सेस इंडियन बेस पहुंच जाती हैं और फिर दोस्त अबू उस्मान को कहीं दूर ले जाकर गोली मार देता है और यहाँ टाइगर का एक और मिशन सक्सेसफुल हो जाता है। लेकिन अब आपके मन में सवाल होगा, क्या टाइगर जोया जिंदा बच पाए? इसी के लिए स्टोरी जाती है एक साल आगे पंद्रह अगस्त वाले दिन, जहां टाइगर ग्रीस से शिनॉय को कॉल करके इंडिपेंडेंस डे की मुबारकबाद देता है और यहां पता चलता है कि एयर स्ट्राइक वाले दिन टाइगर जानबूझकर रॉ के साथ नहीं निकला, क्योंकि अगर वो ऐसा करता तो रॉ टाइगर को आगे बिल्कुल भी नहीं छोड़ता। इसलिए टाइगर ने जोया को जंजीरों से आजाद कराकर एयर स्ट्राइक होने से पहले ही वहां से निकल गया। और यहां टाइगर शिनॉय से कहता है कि देश को जब भी कभी उसकी जरूरत हो तो टाइगर जिंदा है। तब टाइगर जोया उनका बेटा जूनियर हसन के साथ ग्रीस में एंजॉय करते हैं और इस स्टोरी का दी एंड यही हो जाता है। और इसी एंडिंग के साथ लोगों को सलमान भाई की एक और स्वैग से भरी मूवी का एक्सपीरियंस लेने को मिलता है, जिस एक्सपीरियंस को लेके बहुत किक मिलती है। तो दोस्तों ये था movie story explanation इस tiger zinda hai का, एंड I hope आपको मेरा movie story explanation पसंद आया होगा। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसको ऑल पे रखें, क्योंकि जैसे मैं कोई बढ़िया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सीधा आप ही के पास तो जाए। और दोस्तों अगर मुझसे कोई भूल चूक हो गई हो तो मुझे अपना भाई समझ के माफ कर दीजिएगा। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। बाय।